हाई अवरिवान, वेल्कम टूस्पाइ क्लासेज, तो फाइनली हम लोग ट्रांस्पोरेशन से शुरू करने वाले हैं, तो मने दो लाइफ प्रॉफस अब भी तक पढ़ लिए, न्यूटरिशन के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया, इसके लावा रेस्परेशन हम लोग तीसरा लाइफ प्रॉफस हमारे से लेबस में हो है ट्रांस्पोरेशन, ट्रांस्पोरेशन में एक मेजर रोल होता है हर्ट का, इस लज़े से मैंने यहां पर हर्ट को दिखाया हुआ है, यह आपको यह हर्ट पंपिंग करता हुए, यहां पर नजर आ रहा है, तो चलो आज ट्रांस्पोरेशन में लोग प्लांट में बात करें, क्योंकि पढ़ने तो दोनों के अंदर ही है, ठीक है, चलो यह तो, तो सबसे पहले जो बात आती है, सब आती है कि ट्रांस्पोरेशन होता क्या है, देखो वर्ड कितना क्लियर है, ट्रांस्पोर्ट, किसी चीज को एक जगा से दूसरी जगा लेके आ जायना तो transportation का मतलब उही होता है जैसे normal life में transportation होता है truck यूज़ होते हैं इसके अलब ऐरोड़ प्लेंस यूज़ होते हैं off the Cargo ूज़ उते हैं यूज़ सारे के जहाती है ईसके अलब बहूइझ दूसर्पटेसिंश दूसरी प्लेंस तक ले तो ट्रांस्पोर्टेशन एक ऐसा प्रॉसेस है जहां पर बॉडी के अंदर इस बन रहे हैं उनको एक पार्ट से तूस्टे पार्ट तक पहुचाना जहां पर उनकी रिक्वार्मेंट है रियालिटी में तो यही डेफिनिशन बन जाएगी देख लो जरा जो बॉडी के किसी एक पार्ट में सब्सटेस से दूस्टेस तक पहुच जाएंगे इसी चीज को हम ट्रांस्पोर्टेशन बोलता है अब नेक्स बात यह आएगी कि बोगो ट्रांस्पोर्ट करना किसको है क्या-क्या चीज़े ट्रांस्पोर्ट करनी हुथ हैं body के इंदर तो body के इंदर बहुत सारे nutrients बनते हैं, ज़ो हम खाना खाते हैं, उसमें बहुत सारे nutrients होते हैं, उनको absorb करके एक place से, दूसरे place तक लेके जाना होता है हमारी body के इंदर gases होती है exchange होता है उन gases का oxygen का और carbon dioxide का तो उनको body के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक लेके जाना होता है कि अगर lungs में हमारे पास oxygen आई अलवलीज के अंदर तो उस oxygen को body के सभी सलसक पहुँचाना है ताकि वो respiration कर सकें उनको कोई लेके तो जाएगा तो जो लेके जाएगा वो transportation system का एक part हो गया इसी तरह से जो CO2 वो बहां से बनेगी उस CO2 को बहां से उठा के लेके आके वापस lungs ब छोड़ देते हैं तो जो यह काम करेगा वो भी transportation system का एक part हो गया बहुत सारे metabolic waste होते है हमारी body के अंदर जैसे हमारी body के अंदर urea बनता है uric acid बनता है तो यह metabolic waste है body के अंदर बनने वाले जिनको body से remove करना ज़रूरी है तो यह remove कहां से होते है kidney filter करती है blood को तो यह metabolic waste को kidney तक पहुंचाने का काम कान करेगा यह जो भी काम करेंगे वो circulatory system का पार्ट बन जाएगा इसी तरह से antibodies जो बनती है उनको एक place से दूसरे place तक लेके जाने काम hormones को transport कराना है तो यह various various substances हैं जो body के अंदर एक place से दूसरे place पर transport कराने की requirement होती है इनको ठीक है अब कौन transport कराएगा कुछ fluids होते हैं body के अंदर जो इस काम को proceed करते हैं आगे कौन-कौन से fluids होते हैं हमारी body के अंदर एक तो blood major role play करता है आपको सबको पता है कि हमारी body में blood different different चीज़ों को एक place से दूसरे place तक लेके जाता है वो चीज़े blood के अंदर dissolve हो जाती है और blood के थुरू एक place से दूसरे place तक पहुंचा दी जाती है blood के अलावा एक और नया substance होता है मैं भी अपने नाम ना सुनाओ lymph इसको भी हम इस बार यहाँ पर पढ़ेंगी कि lymph के बारे में कहां होता क्या है स्लिबस में आपके देख तो blood होता है body के अंदर हीमो लिंफ नाम का substance होता है ठीक है और हमारी body में blood भी होता है और lymph भी होता है तो ये fluids circulation परफॉर्म करते हैं इन सब चीज़ों का body के एक place से दूसरे place तक ठीक है ना तो ये समझ में आगे कि क्या चीज़े ट्रांसपोर्ट करनी है और कौन-कौन उसको help करेगा transportation में हमने ये liquid के नाम भी देख लिए अब बाद आती है कि ये जितने भी हमारे पास organs है मतब जो भी हमारे पास partitions आएंगे जो उस पूरे transportation system में हमारी help करेंगे वो सारे organs मिल के क्या बनाएंगे वो circulatory system बनाते है हमारी body का तो हमारी body के circulatory system के अंदर जैसे तुम्हें diagram दिखाए दे रहा है एक pumping machine है बीच में जिसे हम herd बोलते हैं आपको एक जाल दिखाए दे रहा है बहुत सारी pipelines बिछी हुई है इन pipelines को क्या बोलते हैं vessels बोलते हैं, blood vessels जिनके अंदर arteries भी होती हैं veins भी होती हैं blood capillaries भी होती हैं इनके अंदर क्या flow होता है? blood flow होता है कुछ के अंदर oxygen बोलते है कुछ के अंदर बिना oxygen बोलते है तो वो सब बाते हम लोग discuss करेंगे तो यह सारे component जो तुम्हें diagram में नजार आ रहे हैं pipeline है हर्ड़ पाइपलाइऑ protocols होने वाला blood है वो milk के क्या बनाते है? circulating system बनाते हैं हमारी body का अब बात आते है चुछ circulating system होता है circulatory system कितने डाइप च area होता है तो जिन भी animals में circulatory system होता है वो दो तरह का हो सकता है या तो open circulatory system होगा यह फिर closed circulatory system होगा open circulatory system का मतलब क्या है वहाँ पे जो fluid उनकी body में flow होगा क्योंकि मैं fluid बोलूँगा क्योंकि ज़रूरी थोड़ी ना कि blood ही हो हो सकता है कि hemolemphoon की body में अगर insect की बात करें तो जो भी fluid उनकी body में flow हो रहा है जो transportation का काम कर रहा है अगर वो direct tissues के contact में आता है मतनब किसी pipeline के अंदर flow नहीं होगा ऐसी openly flow हो रहा है tissues के contact में direct आ रहा है तो वो open circulatory system के लाएँगे और दूसरे गाले case में क्या होगा अगर blood tissues के direct contact में नहीं आता है जो fluid flow हो रहा है वो direct contact में नहीं आता है वो proper pipeline के अंदर flow होता है pipelines बनी हुई है कि proper उन pipeline के अंदर ही वो particular fluid flow होता है तो ऐसी situation में ये closed circulatory system के लाएगा तो हमारी body में कौन सा होता होगा सोचो ज़रा तो हमारी body में closed circulatory system होता है क्योंकि हमारी body में arteries, veins और capillaries का network पुरा बिच्छा हुआ है तो circulatory system का ethics basic idea होना चाहिए कि कितने type का होता है open circulatory system भी होता है, closed भी होता है तो मैं diagram दिखा दिता हमागे देख लीजिए open circulatory system किस तरगा होता है आपको ये एक particular organism नजार आ रहा है grasshopper I think है न तो इसकी body में open circulatory system होता है तो इसकी body में जो ये hemolymph है ये blood नहीं बोला जाएगा, इसको hemolymph बोलते है तो ये hemolymph openly flow रहा है कोई pipeline बगार नहीं है, ये directly hemolymph contact में आ रहा है इसकी body के tissues के, तो ऐसे particular organism की body में open circulatory system बाए जाता है, अब अगर biological classification की बात करें, तो जितने भी arthropods हमारे पास जो phylum होते है आर्थरोपॉड़ा फैलम के अंदर जितने भी आते है और measurly जितने भी मॉलस्का फैलम के अंदर आते है वो सारे के सारे organism की body में कैसा circulatory system होता है open circulatory system होता है, तो arthropodak के अंदर आने वाले सारे के सारे और इसके लावा मुलस्का के अंदर आने वाले जितने भी organism होते हैं, उनकी body में open circulatory system पाय जाता है और इनकी body में क्या होता है, hemolymph is contained in a body, जो hemolymph नाम का fluid इनकी body में flow होता है वो एक body cavity के अंदर भरा रहता है, उस body cavity को क्या बोलता है, hemocol बोलता है यहाँ पर आपको नजर आ रहा है न, इस जगा पर यह blood fill हुआ हुआ है, यहाँ पर ही जो hemolymph पहा हुआ है, इस जगा को, इस place को क्या बोलता है, hemocol बोलता है हमारे लिए बहुत important नहीं है, हमें internal बात बहुत ज़्यादा detail में नहीं जाननी open circulatory system यह close के बारे में, बस उपर-उपर से idea ले ले लेना कि हाँ, circulatory system open भी हो सकता है रोग बोलता है, तो इस तरह सिंकी body में openly blood flow होता है, that's why we are saying that, कि इनकी body में कैसा circulatory system है open circulatory system है, बस इतना धिहान नखना किन में पाया जाता है, आर्थ्रोपॉर्ट्स में और majorly जितने भी mollusk होता है कुछ mollusk ऐसे भी हैं, जिनकी body में closed भी होता है, बट majority के case में, जितने भी mollusk का phylum के अंदर आते हैं उनकी body में open circulatory system ही पाया जाता है, चैके, चलो, अब closed के बारे में देखते है अब जो एक closed circulatory system होता है, ये किन में पाया जाएगा, जितने भी vertebrates होता है जितने भी vertebrates है, और इसके अलाबा जो एनिलेट्स हो गए, वाम्स हो गए, और कुछ mollusk का phylum के हमारे पास एनिमल्स हो गए, उन सब में closed circulatory system होता है डियाग्राम देखो ध्यान से, आपको एक insect जैसा कुछ नजार आ रहा है यहाँ पर, यहाँ पर किस तरह की चीज़े इनकी body की अंदर proper pipeline बनी हुई है और इन pipeline के बीच में काफी सारे hurts हैं, इन में से कुछ इनके main hurts होता है, कुछ auxiliary hurts होता है, तो ऐसे multiple hurts भी present होता है बट देखो pipeline है properly, यह जो blood है, इनी के अंदर flow हो रहा है, यह blood है, यह हीमो lymph है, जो भी flood है, वो इसी के अंदर flow हो रहा है, वो flood इन tissues के direct contact में नहीं आ रहा है, blue वाला reason और red वाला reason बिल्कुल separate आपको नजर आ रहा है, समझ में आ रहा है, इस तरह से proper closed circulatory system होता है तो closed का मतलब जब blood यह जो fluid है, वो proper pipeline के अंदर flow होता है, तो उस case में closed circulatory system होता है, अगर वो directly tissues के contact में आ रहा है, तो वो open circulatory system होता है closed circulatory system हमेशा beneficial होता है, क्योंकि जब एक pipeline के अंदर आपका fluid flow होगा तो उस situation में pressure ज़ादा होता है तो more pressure के साथ वो fluid flow होगा, तो उस वज़े से चीजों को transport करने में आसानी होती है open circulatory system में pressure ज़ादा create नहीं हो पाता, इस वज़े से चीज़े आसानी से ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाती है तो हमेशा closed circulatory system ज़ादा beneficial होता है, तो किन-किन में पाया जाता है, वो यहाँ पे नाम लिखे हुए है अब जैसे अगर बात करें हमाँ अपनी, तो blood हमारी body में flow होता है, किसकी वज़े से, hurt के action की वज़े से hurt लगाता है, pump करता रहता है उस blood को, hurt की पूरी action, पूरी working हम लोग देखेंगे, इस chapter के अंदर और वो directly contact में नहीं आता किसी भी body organ के, मतब़ ऐसा नहीं कि हमारी body में openly blood flow हो रहा है हमारी body के अंदर, जो particular arteries हैं, veins हैं, उचने pipeline बोलते हैं, लोग अपनी body की, उनके अंदर हमारा blood flow होता है तो चलो, ये closed circulatory system का basic idea होगा, ये diagrams नहीं बनाने हैं अभी आपको, diagram की बारे में जब बात आएगी, तो आगे तुम्हें समझ में आ जाएगा फिलाल ये diagrams इसलिए हैं, so that तुम्हें illustration बहुत अच्छे से इस चीज़ों का समझ में आ पाए अब एक question है हमारे पास यहाँ पर, is the human circulatory system open or closed, मैं ने बता दिया, obvious भी बात है कि हमारी body में कैसा system होता है, closed circulatory system होता है, because in our body, blood flows in a proper channels, like vessels जिने बोलते हैं, arteries, veins and capillaries के network के तुरू flow होता है, वो blood, इसलिए हमारी body में कैसा system है, closed circulatory system है next one, अब hurt जो होता है body के अंदर, pumping device जिसे बोलते हैं, उस hurt के अलग अलग तरह की animals में, अलग अलग chambers होते हैं, जैसे कोई घर है, उसके अंदर दो room है, तो बोलेंगे दो chamber हैं, इसी तरह से hurt के अंदर अलग अलग amount में chamber होते हैं, सबसे पहले शुरुआत करते हैं, at least two chamber का hurt होता ही होता है, एक single chamber का कोई hurt नहीं होता, तो अगर hurt में दो chamber हैं, तो क्या बोलते हैं, two chambered hurt, जैसे इहां पर देखो, इहां पर दो chamber है, उपर आले chamber को उन्होंने ventricle बोला है, नीचे आले chamber को उन्होंने atrium बोला है, ऐसे नाम आप बहुत अच्छे से पढ़ोगे, जब human hurt के बाले मैं आपको बढ़ाऊंगा, तो नीचे आले chamber हैं, एक chamber atrium है, और दूसरा chamber का उन्हों से है, ventricle है, atrium के पास blood आ रहा है, blood capillaries से, body के अंदर की blood capillaries है, वहां से जो de-oxygenated blood है, blue color में जो दिखाया है, वाई इसमें oxygen की कमी है, वो atrium में आया, atrium से ventricle में गया, उसक गुम के body के अंदर चला गया, body के organs से उन्होंने oxygen यूज करी, वापस क्या हो गया, CO2 उसके अंदर छोड़ दी, तो ये CO2 वाला जो blood है, जिसके अंदर oxygen बहुत कम है, ये वापस atrium में आया, फिर ventricle में गया, और फिर से गिल्स के पास गया, तो ऐसा ही circulation चलता रहता है, ल होता है, जो three chamber का hurts होता है, वो amphibians में देखने को मिलता है, amphibians मतलब ऐसे animals, जो land पर भी survive कर सकते हैं, और पानी के अंदर भी survive कर सकते हैं, इसके अलाव जो reptiles होते हैं, रेंगने वाले जानवर, snake वगारा सब हो गए, इन reptile में crocodile को छोड़ दू, ये जो crocodile है, इसके अंदर 4 chamber वाला hurt होता है, ये exception में आएगा याँपे, crocodile को अगर छोड़ दे हम लोग reptiles में से, तो बाकि जितनी भी reptiles होते हैं, जो चिपकली होती है, snake में जितनी भी reptiles के अंदर आते हैं, इन सब में 3 chamber वाला hurt होता है, उन 3 chamber में से क्या होते हैं, दो तो atria होते हैं, atria, atrium का plural form है, at atrium तो होता है, singular, ठीक है, ध्यान रखना है थोड़े होता है, ये singular होता है, और atria बोलना शुरू कर दो, तो मैं plural word की बात कर रहा हूँ, ठीक है बई, तो हमारे पास atria दो होते हैं, महाँ पे और ventricle एक होता है, उस तरह से circulation होता है, मैं इंड़क्ट में हापे नहीं जा रह होता है, तो चार चमबर, तीन चमबर का हर्ड किसमें होता है, पता होना चाहिए, ये amphibians में, जितने भी amphibians होते हैं, और सब reptiles जो होता है, किसको छोड़के, crocodile exception है, crocodile होने के बावजूद इसमें चार चमबर वाला हर्ड होता है, ठीक है जी, चलो, अब चार चमबर वाले ह atria हो जाएंगे, मतलब एक atrium ये रहा, दूसरा atrium ये रहा, दो ventricles हो जाएंगे, तो total 4 चमबर होते हैं हर्ड में, सब का अपना अपना वाला है, सब detail में समझेंगे, टेंशन न लो, तो इस तरह से circulation चलता रहेगा, कैसे circulation होता है, बात की बात है, तो 4 चमबर का हर्ड भी ह है, उसके हर्ड में 13 चमबर होते हैं, छोटा सा हर्ड होता है, इस चिल 13 चमबर होते हैं, और हो सकता है, इमदब एक specific creature है, आप जैसे भी मानलो, इसकी body में, अगर ये इसका हर्ड stop भी कर दे न, मन्दब pumping करना, stop भी कर दे, कुछ chambers काम ना करें, तब भी ये और जिंदा रह सकता है, और 13 चमबर का हर्ड होता है, तो थोड़ी सी बात extra लोगों के knowledge के लिए बता दी हाँपे, ठीके तो chambers हर्ड के clear हो गएगी हाँ, 2 चमबर हर्ड, 3 चमबर हर्ड, 4 चमबर के हर्ड भी होते हैं, हमारी body में कौन सा होते हैं, mammals में आते हैं, उसलिए 4 चमबर हर्ड हमार 3 चमबर का हर्ड मिलेगा, यहाँ अप लोगों को, कुछ reptiles ऐसे भी होते हैं, जिनमें 4 चमबर का हर्ड होता है, यहना mammals होते हैं, mammals और birds में कैसा होता है, 4 चमबर का हर्ड होता है, ठीक है, ध्यान रखना, reptiles में जो crocodile है, उस crocodile की अंदर हमारे पास 3 चमबर का हर्ड होता है, overview धियान रखना है, इसको एक बार देख लेना, बस यह कोई diagram बनाने नहीं है, just में समझाने के लिए इतनी साइजी से एक अठा की होनी है, चलो ही, आगे चलते हैं, अब बात आती है, इंसानों की फिलाल, हम लोग अपनी बात कर लेते हैं, तो हमारी body में सबसे पहली बात, ज होने की वजह से ही, जो हमारा left बाला lung है, वो थोड़ा छोटा होता है, और right बाला जो lung है, वो थोड़ा सा बड़ा होता है, left-right की बात तो बता जीदिए न, ये right lung कहा जाएगा, ये left lung कहा जाएगा, खुद को इस body की जगा रख के देखो, और तब तब तुम्हें फील होती है, center में होती है, hurt के exit, कुछ लोगों में hurt right side में tilted भी होता है, कुछ movies में आपने देखा होगा दिखा जाते हैं, कि उनका hurt हलका सा dying side पे होता है, right side में tilted होता है, तो ऐसे लोगों को क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं, dextrotracea, इतना important नहीं हलका सा तुम्हें ऐसे बता होता है, वाट mainly यह दाना कि जो हमारा hurt होता है, वो left side में tilted होता है, अब जो pumping device है, हमारी body में वो तो हो गई hurt, जो pump करेंगी, circulating fluid क्या flow होगा, उसके अंदर blood और lymph, हमारी body के अंदर circulatory system होगा, या blood flow होगा, या lymph flow होगा, दोनों अलग-अलग चीज़े होती हैं, distribution देखेंगे बाद में, और blood vessels, यह pipelines हैं हमारी body के अंदर, arteries, arteries के वाला, arteries हो गई, capillaries हो गई, veins हो गई, यह पूरी की पूरी pipeline system है, इसको compare कर सकतो घर के अंदर जो motor होगा, वो pumping device हो गई, hurt की तरह काम कर रही है, घर में पानी के लिए pipeline बिचिरी होती है, तो pipeline क्या हो गई, blood vessels हो गई, उन से इसको आँ note करोगे, important है यह section, ठीक है, diagram अभी बनाने के रिज़रोत नहीं है, hurt का diagram बनाना है, बाद में जबाएगा, फिलार diagram की requirement नहीं है, इस setup को note कर लेना, चलिए बई, अब components की बाद जब करें, वापस पीछे एक बाद आते हैं, तो हम लोग circulating fluid से शुरू करेंगे, स नहीं पे जाके तुम heart weight के बारे में, blood pressure के बारे में, सब कुछ वहाँ पर बढ़ोगे, तो सबसे पहले शुरू करते हैं, circulating fluids से होते हैं, हमारी body में, सबसे detail में कौन सा पढ़ेंगे हैं, हम लोग blood के बारे में बढ़ने वाले हैं, आप देखो blood, blood कैसे color का होता है, obvious ही बात है, इसको क्या बोलते हैं, हीमोगलोबिन बोलते हैं, इसके बारे में आप लोगों को बताया था, मैंने जब respiration पढ़ाया था तब भी, तो हीमोगलोबिन प्रेजेंट होता है, हमारे blood के अंदर, इस वरे से हमारे blood का color क्या होता है, red होता है, अब blood के अंदर, चार major components होते ह उसी plasma के अंदर, क्या चीज़े dissolve रहती हैं, अलग से, red blood cells भी रहती हैं, white blood cells भी होती हैं, platelets भी होती हैं, red blood cells को क्या बोलते हैं, RBCs बोलते हैं, red blood cells तो S short में बनाएंगे, white blood cells को क्या बोलते हैं, WBCs बोलते हैं, platelets हमारे platelets ही होती हैं, तो यह total 4 चीज़ों से मिलके हमारा blood बना हुआ होता है, चारो को एक एक करके समझ लेते हैं, important है, यहां से size light बहुत important है, सब को note कटे रहना, ठीक है, next में आता है, अब देखो, यह blood ऐसा होता है दिखने में, अगर body से बाहर निकलेगा, या syringe में अगर blood को भर लोगे, तो इस तरह का होता है, yes, उसका centrifugation करने के बाद, 9th में एक process होता है, centrifugation, चीजों को test tube में भरके rotate किया आता है, एक machine में, तो centrifugation करने के बाद, blood के components अलग-अलग हो जाते हैं, उनकी density के according, अब देखो, होता है कि अब बहुत ध्यान से समझना, हमारे blood में 55% तो पूरे blood का plasma ही होता है, जो आपको ऐसे yellowish से color का दिख इसको क्या बोलते हैं, straw color बोलते हैं, भूसे जासा color, तो ये light yellowish color में होता है, plasma, पूरे blood का 55% से तो plasma ही होता है, इसके बाद बात आती है, अरिथ्रोसाइट से भी, अरिथ्रोसाइट क्या है, ये RBCC का ही technical name है, तो red blood cells को biologically erythrocyde बोलते हैं, आपको report में erythrocyde ही लिखा मिलेगा, ये 45% से थोड़ी सी कम होती है, है ना, लगबग मानगे चलो ऐसी 44.2% ये 44.3% इसके आसपास होती है, हमारे पास हमारी blood के अंदर erythrocyde, या नि red blood cells, अब सोचो 55% हो ये हो गया, 44.2 ये 44.3 ये approximate data ही हो गया, लगबग मुश्किल से बचा हमारे पास 0.8% ये 0.7 के असपास करेटा, तो ये 0.8 और 0.7% हिस्ते में हमारी body के अंदर क्या होती है, तो उसी के अंदर बच्ची कुची, leukocytes और platelets होती है, यानि leukocytes बोलते है white blood cells को, यानि हुआ क्या overall हमारे पास, कि पूरे blood का centrifugation किया, centrifugation करने के अदर पता लगा कि हमारे blood में 55% तो plasma होता है, 45% से थोड़ा सकम, approximate 44.2% के असपास, erythrocytes यानि red blood cells होती है, और बाकी का 0.7, 0.8% बचा, उसमें white blood cells और platelets मिला की होती है, यानि इनकी counting platelets की और white blood cells की, जिनको हम leukocytes भी बोलते है, WBC को क्या बोलते है, leukocytes, इनकी counting सबसे कम होती है, और ये more than enough है, God ने इस तरह से design क या blood को, कि ये configuration अपने आप में sufficient होता है, कोई issue नहीं है यापे, तो blood का ये plasma होता है, जैसे कहीं बाप लोगो ने सुना होगा, plasma therapy की बारे में बोलते हैं कि plasma therapy, क्योंकि इस plasma के अंदर बहुत साई तरह की protein पाई जाती है, तो ये plasma sometimes किसी दूसरे की जान बचाने में भी काम अब ज्यादा biological बात पर नहीं जाएंगे, अपने syllabus पे concentrator के उसी की तरफ रहने वाले हैं लोग, तो ये बड़ा अच्छा diagram आपको काफी कुछ सिखा देता है, चलिए, एक ही component पढ़ते हैं, सारे के सारे blood पढ़ रहे हैं, blood की component पढ़ा रहा हूं तुम्हें, plasma, plasma क्या liquid part होत होता है, इस plasma के अंदर है क्या, पूरे blood का 55% हिस्ता plasma है, plasma निकाल दिया अलग, अब जितना भी plasma हमारे पास आया, उस plasma के अंदर 90% तो पानी ही होता है, तभी तो बोलते हैं कि हमारा body पानी से लिके बना हुए है, मतलब आपके body में जो blood flow हो रहा है, उसके अंदर majority में तो water अगे, बहुत सारी gases resolve होती है, कुछ mineral salts होते है, enzymes होते है, hormones होते है, मतलब lot of things are dissolved, तो 10% हिस्सा इन सब चीजों से मिलके बनावा होता है, बाकि 90% क्या होता है, plasma में पानी होता है, straw जैसे कलरका होता है, yellowish से कलरका आपको दिखा दिया मैंने पहले, तो ये plasma की बात हो गई, इसमें plasma में protein कौन काम सी होती है, important protein है, जड़ा देख लो, majority में अगर बात करूँ, तो plasma में तीन तरह की proteins होती है, एक होती है albumin, एक होती है globulin, एक होती है fibrinosan, क्या-क्या काम करती है, तो ये fibrinosan वाली protein है, ये help करेगी blood clotting में, आगे जाके पढ़ोगे, जब blood clot होता है, अगर कहीं से बाहर चोट लग जाए, खून बहने लगे, तो blood clot करने में fibrinosan protein ही major role contribute करती है, उसने लिखावाए कि blood clotting में help करेंगी, इसके बाद आती है बाद albumin की और globulin की, तो ये albumin और globulin protein मिलके क्या करती है, ये transport करने का काम करती है, substances को, बहुत सारे fatty effects को transport करती है, vitamins hormones को transport करती है, इसके लाबा body के अंदर osmotic balance maintain करती है, ताकि ions की concentration body के अंदर बनी रहे, चिक है, अब इसमें एक important चीज और बताऊं तुम्हें, कि जो यहाँ पे globulin protein है, ये globulin protein का एक major work और होता है, जो iron होता है न हमारी body के अंदर, उस iron के साथ ये globulin protein, एक उपर से overview बता है, ही दूसरा नाम होता है, तो हीमो और globulin से क्या है, globin, तो हीमो globin नाम का जो pigment हमारी body के अंदर बनता है, वो कैसे बनता है, body के अंदर जो iron के molecules है, उनका globulin के साथ joint हो जाता है, और finally क्या बन जाता है, हीमो globin मिन जाता है, कुछ इस तारका प्राफिस होता है, इस जो है हमारे पास घड गया है क्यों एगर iron नहीं होगा कम iron काफी कम amount में है तो globulin भी obvious सी बात क्या करेगा जब iron ही नहीं है तो globulin attached किसके साथ होगा तो globulin attached नहीं होगा तो hemoglobin नहीं बन पाएगा उसका मतलब hemoglobin की कमी मतलब indirectly क्या बोल सकते हैं iron की कमी body में तो उसलिए hemoglobin की कमी कहलाती है एनीमिया जिसे iron deficiency disease भी बोला जाता है ठीक तो यह उपर से overview हो गया plasma का इसमें एक important tease यहाँ पे है यहाँ ध्यान से हिपारिन के बारे में लिखवा है chemical होता है हिपारिन हिपारिन देखो सोचो आपने कभी दिखा होगा कि body के बाहर अगर आप blood की ड्रॉपलेट टपका दो कहीं पर गिरा दो थोड़ी दिर के अंदर अंदर ही वो सूख जाती है एकदम से बट जब body के अंदर blood flow हो रहा है हो तो नहीं सूखता लगाता तो उसका मतलब body के अंदर blood जब flow होता है तो body के अंदर को ऐसा chemical release होता है जो उस blood को coagulate नहीं होने देता यानि जमने नहीं देता तो हिपारिन नाम का chemical होता है तो हिपारिन क्या है हिपारिन is an anti-coagulating agent present in our blood तो हिपारिन बनता कहां पर हिपारिन liver के अंदर बनता है हमारी body में कहां पर बनता है liver में हमारा हिपारिन बनता है तो हिपारिन नाम का chemical एक extra knowledge के रहे ध्यान लेखना बॉड़ी के अंदर blood को जमने से बचा रहा है वस यह बात है है चलो next आते है red blood cells पे RBC को बोलते क्या है eryth throw sides बोलते हैं यह नाम बहुत important है आपको यह पता होना चाहिए ऐसी होती है बिल्कुल दिखने में RBCs बीच में से pitch की हुई है by convex shape बोलते है तो इस तरह की जो shape होती है यह हमारे पास RBC की shape होती है इन RBCs की खास बात है यह ऐसी cells में body के जिनके अंदर nucleus नहीं होता जो 9 class में चीज़े पढ़ाई जाती है तो वहाँ पर exception होता है कि हाँ जो भी हमारे पास ucariotic cell होती है उनमें nucleus होता है except RBC की RBC एक ucariotic cell होने के बावजूद nucleus contain नहीं करती है इनमें nucleus नहीं होता है maturity जब आती है इनमें तो यह hemoglobin को contain करने लगती है और nucleus को loss कर देती है खेर इतना कोई लिकत नहीं है कहां बनती है बहुत जरूरी है adult person में RBC का formation होता है हमारी bone marrow मेरो में अब bone marrow सबको पता होना चाहिए bone marrow एक तरह का tissue होता है bone marrow एक तरह का tissue होता है कहां present होता है हमारी हड्यों के under present होता है हमारी bones के under present होता है bone marrow internally ठाकि तो bone marrow एक tissue होता है तो RBC काaskAmantih है बल्कि RBC क्या WBC platelets majority में सारी bone marrow के अदर ही बनती है bone marrow भी दो तरह की होती है red bone marrow होती है yellow bone marrow होती है उस discussion में नहीं जाना है बस नाम देख लेना जो infant होते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं, एक दू साल तक का बच्चा होता है, उसकी body में जो bone marrow है, वो पूरी तरह से develop नहीं हो पाती है, तो उसलिए शुरुवात में, बच्पन में, body में RBC का बनती हैं, लिवर के अंदर बनती हैं, तो इसलिए liver का तो बहुत important का में, liver बहुत सारे functions perform करता है, अगर liver में कुछ गरबड हो जाए, तो बहुत कुछ नुकसान जहिलना पड़ता है बन्दे को, तो RBC का formation, adults में, bone marrow में होता है, बच्पन में, liver में बनती हैं वो, RBC का जो red color है, वो क्यों लाल रंग की होती हैं, hemoglobin की presence की वज़े से उनका रंग लाल RBC या प्लेट का count इस बात पर भी depend करता है, कि वो particular organism या particular animal कहां का रहने वाला है, कि आसपास के temperature से, environmental temperature से, altitude से कि आप बहुत उचाई पर रहते हो क्या, उससे फरक पड़ता है, इस count पर काफी जादा, तो हलका साही याद नहीं करना है, बस एक देखने के लिए, यहां approximate कित और माइकरो मतलब एक लिटर का 10 लाखवा पर, तो एक माइक्रो लिटर ब्लड के अंतर, मेल परसन में लग बख साढ़े 4 लाख से लेके 6 लाख के है, लाख नहीं बुला जाएगा, साढ़े 4 मिलिएं से लेके 6 मिलिएं के अशपास, red blood cells होती है, millions of red blood cells daily बनती है, आपकी body क पूराने वाली क्या होती है, इसलिए नई रेड ब्रेड सेल्स बोन मैरों में प्रोडूस होती है, क्या काम करती है यह रबीसी देखेंगे इसको आगे, फीमेल बाडी के अंदर काउंट लगबग इतना होता है, तो काउंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जिस्ट हेवाल इसके आज पास मैक्सम जिन्दा रह सकती है, उसके बाद अर्बीसी डिस्ट्रॉइ होने शुरू जाती है, क्योंकि एक आर्बीसी का एक पर्टिकुलर लाइफ स्पैन है, उसके बाद उस सेल्ल करने लायक नहीं रहता है, नए रेड बेड सेल्स बनने ज़रूरी होते हैं, ठीक है जी, इसके बाद एक हॉर्मोन का नाम है, इंपॉर्टेंट है अरिथ्रोपॉइटिन हॉर्मोन, EPO बोलते हैं, अरिथ्रोपॉइटिन नाम का हॉर्मोन है, कभी-कभी क्या होता है, कि जब बॉड़ी की अंदर ओफिजन की कमी होती है, तो सिचुएशन में हमारी जैसे इस हॉर्मोन को बनाएंगी, तो यह हॉर्मोन क्या करता है, यह बोन मैरो को इंस्ट्रक्ट करता है, बोन मैरो को स्टिमॉलेट करता है, कि बहीया, आप RBCs प्रोडिऊश कीजिए, बॉड़ी को रेड ब्लेड सेस की requirement है, क्यों, रेड ब्लेड सेस के अंदर क्या होत और यह स्टिमुलेट करता है यह कहता है बॉब मेरो को कि अपनी रेड ब्रेड सेल्स को बनाना शुरू करो और जब रेड ब्रेड सेल्स बनेंगे तो ऑफिजन की जो डेमांड है वो पूरी हो जाएगी उसमें जो को इश्यू नहीं रहेगा र्भीसी का मेन काम क्या होता है वो यी र्भीसी के अंदर क्या होता है हिमोगलोबिन होता है कर अब जोली कर अंदर के प्लाजम के अंदर घूलर यहां इक लिया तो यह छोटी सी बात हो गई, RBC के life span के बारे में लगबग सबसे ज़ादा जिन्दा रहती है, RBC, WBC platelet में से सबसे ज़ादा टाइम तक जिन्दा रहने वाली cells यही होती है, approximate 120 दिन के आसपरण का life span होता है, उसके बाद यह dead हो जाती है, इसलिए daily basis पे नहीं नहीं RBCs बनती रहती है, body के अंदर, इससे body के अंदर oxygen के demand जो है, उसको fulfill किया जा सके, ठेक है बही, अब बात आती है, इस RBC के अंदर ही हमारे पास एक रेडिकलर का pigment होता है, हीमोगलोबिन बोलता है, तो यह हीमोगलोबिन RBC के अंदर present होता है, यह हीमोगलोबिन का तुम्हें मॉलिक् सही है, यह पूरा का हीमोगलोबिन की structure है, और यह हीमोगलोबिन अपने ऊपर चार oxygen molecule को बढ़ा सकता है, एक बारी में, एक complex protein होती है, चार protein stands होते हैं, उससे हमें कुछ नहीं पढ़ना है, इतना जादा tension ही लेनी है, इच हीमोगलोबिन molecule can carry four oxygen atoms, ठीक है, और the presence of oxygen turns हीमोगल ब्राइट रेट, अब जैसे ही उस हीमोगलोबिन के साथ आपके oxygen मिल जाती है, तो एकदम से blood का color के ऐसा हो जाता है, लाल रंग का हो जाता है, तो हीमोगलोबिन जैसे ही oxygen से attach होगा, तो अपना वो color produce करना शुरू कर देता है, और फाइनली blood का color के ऐसा हो जाता है, लाल र नजर आएगा तुम्हें अदरवाइस रेडिकलर नजर नहीं आता है तो बेसिक बात हीमोग्लोबिन की तुम्हें यहां समझ में आ गई होगी अभी तक डाइग्राम कोई ऐसा नहीं आया है जो आपको बनाना पड़े यह सब चीज़ें आप लोगो ठीकल लिख लेना यहां नहीं बनाने है वह यहां पर आप लिखने के बाद यह वाला चार्ट बनाना चाहो तो यह आपकी मर्जी है यह लिखना बेटर समझ दो इसको लिख लेना अदरवाइस यह चार्ट बना लेना आपको लाइफ एसस्पान समझ में आ जाएगा और कैसे इसका प्रड़क्शन स question है आपके general knowledge के लिए होता क्या है कि जो erythropyton है ये as a drug भी यूज़ कर लेता है काफी athletes अपनी body में इसको inject करते हैं बाहर से और ये एक illegal drug है जितने भी हमारे पास games होते हैं Olympics हों, Commonwealth हों तो उन games में इसके testing होती है काफी बार athletes को इस particular drugs को लेते हुए देखा गया है और उनको फिर particularly उस game से बाहर कर दी जाता है तो क्यों लेते हैं आपर ये पूछा रहा है कि ये hormone क्या करता है क्यों erythropyton के injections लोग लेते हैं आपको अच्छे से पता है कि erythropyton क्या करेगा बाड़ी के अंदर जाके erythropyton kidney के अंदर बनने वाला हॉर्मोन है और ये बाड़ी के अंदर bone marrow को stimulate करता है कि आप RBCs produce करो अगर ज़ादा RBCs produce होंगी तो उस case में क्या होगा हमारी बाड़ी के अंदर कि hemoglobin level बना रहेगा अच्छा कासा और हमारी बाड़ी के अंदर oxygen की भरपूर सप्लाई रहेगी और वो athlete खुद को energetic feel करेगा कि हाँ मेरे अंदर जादा energy आ गई है बैट ये तो एक गलग तरीका है ना चीजों को अब जीतना है आपको किसी particular sport में जीतना है तो आपको इमानदाली से जीतना चाहिए honesty दिखानी चाहिए तो इस वज़े से ये जो drug है ये ban होता है और जादा amount में अगर body में ले लिया जाए तो उस situation में इससे person के death भी हो सकती है harmful होता है तो ये answer यहाँ पर मैंने आपको समझा दिया पूरगा पूरा तो इसलिए erythropoetinic illegal drug में आता है ये automatically हमारी body produce करती है जब जरूत होती है बट बाहर से इसको ले रहे हो तो या वो आप अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हो और उससे आपको Olympics से या किसी भी game से ban भी किया जा सकता है और ऐसा काफी बार हुआ भी है नेक्स्स बात आती है RBC के विद्ः लियूबी सी है जिसे RBC को किया बोलते हैえるскर साइड्स इसे दमी लिको करते है आता है लिकोसाइट्स जिसे …. कम हाओ और बिलढी नेम किया हूँतल है लिकोसाइट्स होता है उन बैक्टरिया से वाइरस से लडने का काम करती है, जितना पॉसिबल हो सकता है, उनसे लड़ाई करती है और आरबीज ये जो ड़ाइट ब्लेड से होती है, ये ही हमारी बाड़ी में क्या बनाती है ये anti-bodies produce करती है, आपने देखा होगा न, कोई भी particular disease अगर बाड़ी के लड़ाता है, तो धीरे धीरे, बस फरक कितना होता है कभी-कभी तो ये anti-bodies बहुत जल्दी बन जाती है, कभी-कभी बहुत टाइम लग जाता है तो ये anti-bodies हमारी body के अंदर automatically create होती है, जिसकी वज़े से उस infection से लड़ने में हमें help मिलती है ठीक है न, तो ये ही काम करती है, हमारी white blood cells, इसने इनको soldiers भी बोल जाता है body की, कि हाँ ये हमारी body की soldiers होती है ये या तो spherical shape की होती है, regular shape होती है उनकी, और इनमें nucleus होता है, RBC में तो नहीं होता बेट white blood cells एक ऐसी blood cells है, जिनमें nucleus होता है platelets में भी देखोगे, platelets में भी nucleus नहीं होता, RBC के अंदर था ये नहीं, सिर्फ white blood cells ऐसी cells हैं, जिनमें nucleus होता है blood का ये component, बेट में 4 चीज़ ये तो है, 3 तरह के तो cells हो गई, RBC, WBC, platelets और एक क्या हो गया, liquid portion हो गया, plasma, तो अब 3 चीज़ ये पढ़ चुके, तो white blood cells इस तरह से हैं हमारे पास चैके, तो काफी basic बात अब को समझ में आई होगी चलिए, अब life span की बात के तो बिचारी जादा जिन्दा नहीं रहे पाती हैं, 13 से 20 जिन्दगे, average life span का क्या होता है 13 तो 20 डेज हमारी body में white blood cells जिन्दा रहती है, उसके बाद ये lymphatic system होता है body के अंदर, वहाँ पे destroy कर दी जाती है और daily basis पे 9 white blood cells requirement के according बनती रहती है जब body में कोई बिमारी हो जाती है, कोई disease हो जाता है, तो उस case में हमारी bone marrow के अंदर जादा white blood cells बनने लगती है क्योंकि उससे लड़ना है न, तो हमारी bone marrow में stimulation जाता है, उसको पता लग जाता है कि body में बहार से attack कोई है तो उससे लड़ने के लिए bone marrow जादा soldiers भीजती है, तो white blood cells जादा आती है जिससे उस disease से लड़ा जा सके sometimes, but तब बे disease हो जाता है, but disease हो जाने के बाद full time, suppose आपको बुखार या, suppose कोई cold हो गया, तो cold होने के बाद एक time period होता है न, 5 या 6 दिन या 10 दिन के अंदर उसको cold सही हो जाता है ये situation होती है पूरी की पूरी, और जो white blood cells से ये भी मैंने को बताया तो कहां बनती है, bone marrow के अंदर ही बनती है, life span लगबाग इतना होता है तुम्हें समझा दिया, अब white blood cells पोटल पांच तरह की होती है, इन पांच को ही क्या बोलता है, white blood cells बोलता है, तो जब भी blood report आती है तो उसके अंदर इन सब का जिकर होता है, basophils, neutrophils, eosinophils, monocytes, lymphocytes, अगर आपको basic जानकारी है, तो आप लोग अपनी blood report को देखके, खुद भी काफी कुछ determine कर सकते होगी, exactly problem किया है, जैसे दो-चार बाते में अबता देता हूँ, मैं ज्यादे टिल में नहीं जाओंगा, तो उसका मतलब उस परसन को किसी न किसी चीज से allergy है, तो allergic symptoms अगर होते हैं, तो basophils की counting में गड़बढ होती है, इसी तरह से आपकी body पे pimples बगारा हो गए, या कहीं पे phode funs बगारा निकल आए, तो उस situation में monocytes की count में गड़बढ होता है, यह monocytes लड़ती है, foreign bacteria बगारा स और body के ऊपर जाके pimples format में उस चीज को बना देती है, ताकि वो चीज body के अदर enter ना कर पाए, तो monocytes की count में change है अगर, तो उसका मतलब pimples जैसी problem है उस बंदे को, इसी तरह से जो यह lymphocytes हैं, इन lymphocytes को बोलते हैं blackhead commando, आप ऐसे मन सकते हो, जैसे countries में होते हैं blackhead commando, सबसे powerful army जो होती है, तो blackhead commando की तरह यह हमारी body में काम करती है, इन्हें disease से लड़ने के लिए सबसे ताकतवर कौन होती है, lymphocytes होती है, यह diagram दिख रहे हैं आपको थोड़े बहुत, diagram बगारे नहीं मनाने, नाम पता होने चाहिए, नाम बहुत important है, तो यह 5 तरह के हमारे पास हमा होता है, एक और बात, अगर यह white blood cells, uncontrolled growth इनकी होने लगे body के अंदर, यानि कि बिना ही बे बजा की white blood cells body के अंदर produce हो रही है, कोई specific reason नहीं है, कुछ नहीं है, WBC बने जा रही है body के अंदर, तो ऐसा particular disease, बड़ा dangerous disease होता है, ऐसा disease कहलाता है leukemia, क्या बोलते हैं, leukemia बोलते है leukemia एक तरह का blood cancer होता है, तो blood cancer के अंदर और कुछ नहीं चीज़ नहीं होती, body के अंदर WBC का uncontrolled growth चुरूलाता है, और इस को क्या बोलते हैं, blood cancer या leukemia बोलते हैं, ठीके ना, चला, next slide में देखते हैं, जो WBC की count होती है, बहुत कम होती है, obvious ही बात है, जो RBC देखी थी, तो millions में थी, बड़ी हाँ पर देखो, male person की बात करें, तो WBC वही एक microliter blood की बात हो रही है, एक microliter, ml से भी छोटा, ml का भी हजारवा पार्ट है भी microliter, male person में 5000 से लेके 10,000 के असपास WBC होती है, females में भी लगबग 11,000 के असपास WBC पाई जाती है, on and average लगबग ratio अगर निकाला ज लगबग approximate 600 ratio 1 होता है, तो यह important factor, you must know that, ठीक है, अब बात आती है platelets की, जैसे white blood cells एक specific army हो गई, diseases से लड़ने की ताकत देती है मारी body को, red blood cells के अंदर hemoglobin होता है, gases को transport कराने में help करता है, अब platelets, RBC का नाम दूसरा क्या था, erythrocydes, WBC क्या था, leukocytes, platelets का एक और नाम क्य तरह की होती है, जिस तरह स्तों में नजार आ रही है, कुछ-कुछ ऐसी होती है, color पे मत जाना गें, ऐसी सी shape होती है, सबसे छोटी होती है platelets, WBC और RBC की comparison में सबसे छोटे cells होते हैं यह, तो platelets are the smallest cell present in our blood, and they do not have any nuclei, platelets में भी कोई nucleus नहीं होता, सिर्फ WBC में होता है, कहा बं तो bone marrow के sample से काफी सारी बाते पता लग जाती है, कि exactly गरबढ कहां पे है, suppose किसी की body में WBC बन नहीं, बंद हो गई है, कम हो गई है, यहन में से किसी का production अरग घटा बढ़ता है, तो बना तो यह रहा है, factor तो यह ही है, तो bone marrow काई sample लेगा doctor, उसके बाद उसको टेस्ट करेग प्लेटलेट्स help in blood clotting during injury, क्या करती है, यह सबसे major role है, प्लेटलेट्स blood clotting में help कराने का काम करती है, अब आपको गई सर, blood clotting में आपने तो एक fibrinosan नाम का protein बताया था, हाँ बिलकुल, मैं आपको अगर बताऊं, blood clotting में total 13 factors involved होते हैं, blood clotting is a very very complex process, तो 13 factors involved होते हैं, तब ज प्लेटलेट्स का भी बहुत major role होता है, blood clotting में, और various type की protein जो होती है, वो blood को clot कराने में help करती हैं, वो तुमें सिखाऊंगा, बता दूँगा, basic कि blood clotting होती कैसे है, आपके NCRT में छोटा सा section दिया हुआ है, मैं आपको उसको बहुत अच्छे से clear करा दूँगा, life spend कितने देम देक जिन्दा रहती है, तो इनका life spend सबसे कम होता है, लगबग 8 से 9 दिन जिन्दा रहती है, वह 13 से 20 दिन के आसपास WBC जिन्दा रहा करती थी, और RBC लगबग 4 महिने के आसपास जिन्दा रहती थी, तो platelets लगबग 8-9 days तक जिन्दा रहती है, इसलिए ये भी हमारी body में daily basis पे generate होती रहती है, बहुत सारी platelets बनती रहती है, चलिए, अब average platelet count की बात कर तो कितना होता है, वह एक micro letter blood की बात कर रहे है, male person में, ये platelet का count जो होता है, males में स्वड़ा सा कम होता है, females स्वड़ा सा जाधा होता है, बहुत जाधा difference नहीं है, लगबग 1.4 lakh से लेक की आसपास तक female person में होता है, तो कि ये counting 4 lakh की आसपास तक भी पहुंच सकती है, बट ना तो बहुत कम होना चाहिए, ना ही बहुत जाधा होना चाहिए, दोनों ही harmful है, platelets हर एक चीज़ का access harmful होता है, आपकी body में कोई सा भी cell जाधा amount बन रहा है, वो भी harmful है, नहीं बन रहा ह तो भी वो harmful है, तो जो normal amount होता है, वो maintain रहना चाहिए उस चीज़ का, तो हमारी platelets होती है, इसका count बहुत बुरी तरह effect होता है, एक तो dingue fever में, dingue fever कि किसी को हो जाता है, dingue की कोई vaccine तो होती नहीं, आप लोगो को पाता है, आज तक कोई vaccine ही नहीं बन रहा है, dingue fever अगर हो ग जो directly किस पर attack करते हैं हमारी body की, platelets पर attack करते हैं, just a knowledge, तो ये बात हमारे पास clear out हो गए, platelets मैं ने तुम्हें बता दी, ठीक है वई, देख लो ये RBC तुम्हें दिखाए जा रही है इस तरह से, और साइड में क्या गुम रही है, platelets, फिर से में बोलनों, color पर मत जाना, कि ये सर इसी color की होती है, कि पहले तो रड़ रखी थी, color का कोई logic नहीं है, आप सिर डाग्राम देखे, shape लगबगिन की ऐसी ही होती है, ठीक है जी, तो आपके पास plasma आप लोगों ने पढ़ लिया, आप लोगों ने, मतलब बलड की component almost सारे पढ़ लिया, WBC, RBC, platelets, और काफी बात ये आती है, कि blood की clotting हमारी body में होनी बहुत जरूरी है, अगर blood clot नहीं हुआ ना भीया, तो एक swing की नोग भी अगर चुप गई ना, वहाँ से blood आएगा, तो धीरे धीरे पूरी body खाली हो जाएगी, और अब वैसी मर जाओगे, blood के excessive loss की वज़े से, तो इसलिए, अगर चोटी मुटी कहीं पर चोट लग जाए, बहुत ज़्यादा हाथ कड़ गया, तो यह वो काफी excessive bleeding होती है, फिर तो उसके लिए टांके वगारा लगवाने पड़ेंगे, उसका तो कुछ कर नहीं सकते हैं, वो तो एक अलग कहानी हो गई, बट चोटी मुटी कहीं पर चोट bloods come out from the cut, but after sometimes हमने देखा जाता है कि blood clot होना शुरू जाता है, इससे फायदा क्या होता है कि blood clot अगर हुआ, तो आपकी body का internal environment, external environment के contract में ज्यादा लेंग तक नहीं रहेगा, तो बहार से bacteria और virus एंटर नहीं कर पाएंगे, infection से बच जाओगे, और दूसरी बात सबसे में बात क्या है कि body से जादा blood loss नहीं होगा, काफी बार देखा गाओ ना कि किसी को चोट लग गए, accident हो गया, और तक hospital लेके गए, रॉक्टर नहीं बोल दिया कि भईया, इसका blood बहुत जादा body से loss हो चुका है, अब इसको बचानी सकते हैं, तो blood का amount है body में बहुत important होता है, अगर जरूरत से जादा blood body से बह जाता है, तो उस situation में person की जान बचानी बहुत मुश्किल होती है, तो इसलिए blood clotting एक gift है God के थूद हमें दिया हुआ, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कहीं लोगों में blood clotting नहीं होती है, जैसे ब्रिटेइन में कोई है, मैं को exact story तो याद नहीं है, ब्रिटेइन में, I think, जो Elizabeth है, उनी की कोई family में ऐसा था, कुछ blue blood disease के नाम से, एक genetic बिमारी थी, कि महाँ पे क्या था, blood के अंदर जो clotting factors होते हैं, वो ना के बराबर थे, उनके पूरे खानदान में, तो अगर छोटी सी भी swing की नोक लग जाए, तो body से उनका पूरा blood निकल जाएगा, clotting अपने आप नहीं होगी, तो उसलिए वो साथ में उनकी family के जब भी लोग कहीं जाते थे, तो साथ में medical equipment साथ में लेके जाया करते थे, so that अगर कभी ऐसी situation आने लगे, तो उनका time से treatment की अदर सके, ब्लड तो अपना clot होगा नहीं, वो बेमारी है, otherwise majority में जितन नहीं बनने जा रहे हैं, अभी हम सिर्फ हमें 10th class की जो बातने हैं, हमें वो सीखनी है, तो बहुत सारी चीज़ बायो में जब पढ़ोगे, at last तक तक तुमें इतना कुछ बता दूँगा, कि तुम लोगों को फड़ा-फड़ा feel उन लगेगा, कि हलके-फलके तो doctor हम बनी ठीक है, तो blood clotting के बारे में देखते हैं, तो basic था कि कैसे होती है, अब जब उस बाद को समझ लेना, एक basic understanding, अब इस diagram पर आजो, इसे छोड़ो फिलाग, यहां से pin चुब ही आपकी body में, यहां से कोई vessel कराए, कोई pin चुबते ही, यहां से blood बाहर आने लगा देरे-देरे, एकदम से platelets को information मिली, blood की अंदर से platelets दोरी हुई आई, और उन्होंने यहां पे एक जगह पे कठा हो गई, collect हो गई, है ना, यहां पे इन्होंने accumulate होना start कर गया, तो यह है blood की platelets, अब होता क्या है कि blood की platelets क्या करती है, एक बंदा है जिसको call करना पड़ेगा, उनका number किसक पास है, blood की platelets के पास है, तो इन्होंने क्या करा, इस blood platelets ने एक chemical होती है body के अंदर, थ्रॉम्बिन नाम से, इस थ्रॉम्बिन को call करा, थ्रॉम्बिन जब तक नहीं आएगा, तब तक कुछ भी नहीं हो सकता, तो blood platelets ने क्या करा, ओपर से बता रहा हूँ, यह overview देक, तो blood platelets ने थ्रॉम्बिन को call करा, थ्रॉम्बिन आया, blood platelets के कहने पे, थ्रॉम्बिन अभी यह क्या करेगा, जो मारी plasma के अंदर, फिब्रिनोजन नाम की protein थी, इस फिब्रिनोजन को धीरे, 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 फिब्रिन में convert करना, स्विर्ण कर देगा, धागे जिसी को किसम में चंब कर सकता है धि dont लगा था रहता है कि थ्रौंबिन इसको कॉल करएगा फिपरनो संक करता रहेगा लगा यहां पर आकर जाएगा और आके जम जाएगा और यहांपर टूटे वे जो सेल्स हैं इस जगापे और जो फ्लेटलेट्ट हैं इन्होंने मिलके कॉल करा थृंबिनको ठीकिया किसको टूसी मिलेट धर थृंबिन पर निंटू करण दिया इस जगा पे कट लगा कें इस तरह से पूर सीज वानध दिया तो यह अपर हमारे पास ब्लड का बहना रुख गया प्रोफ जिल समझ में आ गया ना अगर ब्लड क्लॉटिंग तुमसे पूछते हैं तो इसी तरह से बेसिक स्टेप लिख किया सकते है और यह डाग्राम भी बड़ अच्छा है इसको भी बना लेना ठीक है न तो थ्रॉम्बिन को कॉल किया गया थ्रॉम्बिन को स्टिमुलेट किया किसे ने? इन प्लेटलेट सने और टूट इवी ब्लड सल्स ने थ्रॉम्बिन ने आ की क्या कर रा? फिबरीनुजन प्रोटीन को फिबरीन जैसे sticky substance में convert करना start कर दिया और ये fibrin यहाँ पे इसके साथ मिलके clot में convert हो गए blood का भेना रुख गया ठीक है finally बात हती है कि blood के बारे में तो सारे component पढ़ लिए तो blood के functions लेख लेते हैं काफी सारे तो पढ़ चुकी हो तो कुछ नहीं भी आएंगे तो यहाँ देख लोगे एक साथ लिख दी है मैंने यहाँ पे पहली चीज क्या है यह transport करता है nutrients को transport करने में help करता है blood हमारे body के अंदर oxygen और CO2 है इनके transportation में help करेगा body का temperature maintain करने में help करता है इसके अलावा हमारी body से जो waste materials होते है urea और uric acid उनको kidney तक पहुचाने का काम करता है so that वहाँ से उसको अलग किया जा सके इसके अलावा platelets जो होती है इस blood के अंदर blood की clotting में help करती है और जो white blood cells इसके अंदर present होती है WBC वो क्या करती है virus या किसी भी foreign pathogen से लडने में हमारी help करती है तो यह basic function होगा blood के अब next जो flood आता है blood पढ़ लिया अब अगला जो body के अंदर flood flow होता है उसे क्या बोलता है lymph बोलता है ये भी एक तरह का flood ही है जो body के अंदर flow होता है क्या ये flood भी vessels के अंदर flow होता है arteries veins में तो answer है नहीं फ़र एक ही pipeline में अगर दो liquid को flow करवाओगे तो सब mix हो जाएगा तो फिर क्या blood बचेगा और क्या lymph बचेगा तो इसलिए जरूरी है कि इसका pipeline system अलग हो और अलग ही होता है उसे बोलता है lymphatic system उसे भी दिखा दूंग अड़ागरा में कैसा होता है तो lymph flow होता है lymphatic system में ब्लेड फ्लो होता है ब्लेड वेसल्स में है ना चलिए तो यह एक तरह का fluid होता है मारी body के अंदर क्या होता है कब बनता है lymph इस फॉर्म वेन सम अमाउंट अफ प्लाज्मा एंड लिम्फोसाइट लिम्फोसाइट एक तरह की blood की capillaries नजर आ रही है जो red color की है बाद में purple हो गई फिर blue हो गई तो यह सारी के-सारी क्या blood की capillaries है और बीच में जो एक green color की pipeline है यह है lymphatic vessels यह कैं सारी lymphatic vessels जो lymphatic system का एक part है तो जब यहां से हमारे पास blood flow के आ रहा है इस जगह से blood flow के आया capillaries के अंदर और दूसरी जगह पे जाने वाला है blood तो एक artery से दूसरी vein तक transfer होता है blood तो capillaries में से जब यह blood pass out होके जाता है तो blood के कुछ component leak उलाते हैं इन capillaries पे छोटे-छोटे से pores होते हैं holes होते हैं तो उसमें से कुछ चीज़े leak उलाते हैं जो capillaries के अंदर से leak हो गए है तो हुआ क्या capillaries के अंदर क्या flow हो रहा होगा blood तो blood के अंदर से कुछ चीज़े निकल गई क्या क्या निकल गई plasma निकल गया थोड़ा सा सारा plasma निया तो कुछ plasma आता है plasma आएगा तो थोड़ी से protein भी आएगी साथ में और इसके साथ में क्या लीक हो जाता है lymphocytes लीक हो जाती है कुछ तो अभी ये blood में से जो plasma और lymphocytes लीक हो गई ये मिलके क्या बनाता है ये मिलके lymph नाम का एक fluid बना लेता है इसी चीज़ को क्या बोलता है lymph तो blood जब इसमें से pass out हुआ तो उसमें से ये कुछ चीज़े लीक होगे जो तुमें side side में नज़र आ रही है और ये कहां जाके absorb हो जाएंगी ये green color की जो vessels है ये इसको absorb करके अपने साथ ले जाएंगी और पूरी entire body में flow करा देंगी तो ये lymphatic vessels है green color में और ये आपके पास जो जाल है बीच में ये red color और blue color बाला ये capillaries का जाल है तो जब blood capillaries में flow होता है तो कुछ चीज़े blood में से leak हो जाती है और lymph vessels में enter कर जाती है उन leak हुई भी चीज़ों में क्या होता है plasma होता है कुछ और lymphocytes होती है इन दोनों के combination कोई क्या बोलते है lymph बोलते है बात समझ में आ गई? lymph में plasma में simple difference ही है plasma straw जैसे color का होता है lymph बिलकुल colorless होता है लिख्यों ये बात lymph एक colorless liquid होता है और plasma में बहुत सारी variety of proteins होती है और concentration भी जादा होती है protein की lymph में बहुत कम proteins होती है तो ये सारी बात मैंने आपने लिख दी hope की तुम्हें समझ में आयोगा इस डिग्राम से exactly ये बहुत अच्छे picture जो clear understanding कराती है कैसे जब blood blood के आप लड़ी से pass out हुआ तो उसमें से lymph निकलके यानि चो ये चोटे चोटे से button नजा रहा है ये निकलके कहा एंटर कर गए इन lymph vessels में एंटर कर गए और lymph vessels से पूरा बाद में आपके lymphatic system बने गए क्या करेगा देखेंगे इसको आवी next में देखो ये पूरी body के अंदर जो lymphatic system होता है ये पूरा lymphatic system दिखा रखा है आपकी armpits में जो बगल में होते हैं ये lymph nodes इसके अलाबाद गले में भी होती है आपके doctor कहीं बार जब cancer बगारा की उसको doubt होता है न तो इनकी गांट बन जाती है जगा जगा पे आपको जगा जगा पे dot dot दिखाए जारे होंगे न इनको lymph nodes बोलते हैं तो sometimes इसके अंदर fat जमा होने लगता है काफे साइज substance आपर जमा हो जाती है और आप कहीं बार गांट उभर आती है बाडी के अंदर तो doctor गले के आसपास आपके armpit के आसपास चेक करता है identification करने के लिए कि उस person को cancer जैसे chance दो नहीं है तो lymphatic vessels इस तरह से पूरी body में ऐसे failure होती है और क्या बनाती है lymphatic system create करती है पुरा का पुरा यह gland है यह एक इस पर जानने की जरूट नहीं glands पढ़ लोगे आप next chapter में यह एक spleen होती है कुछ जो RBCs और WBCs होती है वो spleen के अंदर भी बनती है है किर हमें तो lymphatic system जब कोई purple glare का नज़र आ रहोगा यह दिखाना था तो यह जो lymph होता है कहाँ फ्लो होता है lymph it मतलब lymph it flows in the vessels called lymphatic vessel तो यह lymphatic vessels थे और यह पूरा network क्या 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 लाता है यह lymphatic system क्या लाता है इस lymphatic system में क्या flow होता है lymph flow होता है lymph कहां से आया simple blood के अंदर से जब वो blood capillaries से pass out हुआ तो capillaries में कुछ holes थे कुछ pores थे वहां से leak हो गया थोड़ा सा plasma और majority में leukocytes ठीक है leukocytes कौन से lymphocytes वाली तो इसको plasma lymphocytes को मिला के हम लोगों ने क्या बोला lymph बोला इसलिए lymphocytes वाट से आया कि इसमें majority में lymphocytes होती है और ये कहां फिलो होती है एक अलग system है अलग network के बोड़ी के अंदर किसे क्या बोलते है lymphatic system बोलते है बोड़ी कितनी complex है हमारी पता नहीं कितनी साथ सिस्टम बने हुए है आप लोगों ने अलग से क्या बढ़ा था सबसे पहले nutrition में digestive system बढ़ा था वो भी हही पर fit है बोड़ी के अंदर पिर अपने respiratory system बढ़ा था आपके lungs थे trachevorykia बहुत कुछ था इसके अलावा अभी आप क्या पढ़ रहे हो फिलाल हमारे पास transportation इसके अंदर हमारा हर्ट आएगा हर्ट भी है फिट है बहुत सारी arteries, veins, capillaries वो भी सब पूरी बाड़ी में है lymphatic system बहुत नाइटी जा गई ये भी हमारी पूरी बाड़ी में fit है इसके बाद excretory system बढ़ोगे excretory system के अंदर भी हमारी kidneys वगारा बहुत साइटी जी होती है फिर reproductive system पढ़ोगे और reproductive system chapter number 3 के अंदर आएगा तो उसमें reproductive organs देखोगे तो सब कुछ body के अंदर fit है जब आप next chapter में control coordination के अंदर पर देखोगे तो brain के बारे में देखोगे तो बाड़ी इतना सारा कुछ है बहुत complex तरीके से हमें design किया गया है इस वज़े से हम लोग क्या कहलाते है complex creature कहलाते है कि हम multi-cellular तो है बट साथ में complex creature है इंसान में बहुत सारी चीज़ें बहुत complex तरीके से inbuilt की गई है थोड़ी सी बात आपको क्लियर हो गई है lymph का काम क्या है इंपोर्टेंट है भई lymph ध्यान रखना अपकी NCRT में बहुत छोटा सा इंट्रो यह रखा है मैंने काफ़ी कुछ क्लियर कराने की तुम्हें कोशिश करी है डियाग्राम अभी तक ऐसा कुछ आया नहीं है जो इंपोर्टेंट आपको बनाना हो इंपोर्टेंट बности है कि हमारी स्मॉल इंटेस्टेंट के यंदर जो फैट डिजर्ट होके अबज़र्ब हुआ है उसको पूरी बाडी में केरी करांगा काम कौन करता है वो भी लिंफ करता है याद करो, bile juice ने बड़े-बड़े fat globules को छोटों में तोड़ दिया था, उसके बाद small intestine के अंदर वो entry हुई थी bile juice की, वहाँ से क्या हुआ था कि यू जो हमारे छोटे-छोटे पार्ट में fat globules तूट गए थे, उनको further lipase ने किसमें तोड़ दिया था fatty acids में और glycerols में, और ये बाद में जो fatty acids और glycerols हैं, इनको lymph carry करके पूरी body में पहँचा देगा तो ये कहानी होगे, lymph के बारे में खतम more than enough, सारी बाते बता दी तुमें ठेके जी, अब क्या पूछा है which blood cells transport oxygen, कौन सी blood cells oxygen transport करती हैं, बहुत अब साने हैं blood और lymph का difference लिखोगे at least 5 difference आप लोगों को cover up करने बहुत अच्छे से easy word में लिखिएगा तो ये सब के लिए हुंबा के important question बनेगा examination point of view से knowledge बहुत सही से होनी चाहिए exam भी आपके अराम से पास हो जाएगे तो अगला question आपका हुंबा के लिए ये है ये important question है जरा इसको देखो क्या आएगे if a person had a defect in the gene for fibrinosan suppose एक person के gene में ही defect है fibrinosan नाम की protein के लिए then what health problem could this cause अब जरा दमाग लगाना इस fibrinosan को connect करना सोचना की fibrinosan नाम की protein किस चीज के लिए काम आई थी उसी से इस question का answer बन जाएगा क्योंकि sometimes मैंने बताया था ना कि जो blue blood disease था Elizabeth जो queen है Britain में उनके family में ऐसा disease था कि उनका blood में clot नहीं हुआ करता था तो इस situation में महाँ पर fibrinosan नाम की जो protein होती है उसके लिए कोई ना कोई coding defect होती है हमारे gene के अंदर जिस वज़ए से genetic disease आता है तो सोच के लिखना proper रिम इसका answer लिखना कि fibrinosan protein में कोई defect है तो उस situation में क्या-क्या problems arise हो सकती है तो यह second question होगी आपका homework के लिए diagram ऐसा कोई खास आया नहीं है एक आज जगा जहाँ पर कई chart आया important उसको बना लेना बाकी सारी चीज़े वीडियो को बहुत अच्छे से अगर आपने सोना है सारी बाते अच्छे से देखी है क्या-क्या diagram से मैंने illustrate किया है तो आपके knowledge ज़ादा important उन सब चीज़ों के लिए जहां important points आयां सबको no down कर लेना इसके बाद की जो next class आएगी उसमें हम लोग blood vessels के बारे में पढ़ेंगे क्योंकि हम लोगोंने basic चीज़ तो पढ़ ली कि जो fluid था हमारा blood और lymph वो कहानी तो समझा दी next में जो blood vessels है arteries हैं, veins हैं और जो pumping device है हमारी hurt इन सब के बारे में cover up next class में कर लेंगे और जब वो हो जाएगा after that we will move on the transportation in plants ठीकिन, the plants का transportation बलोग सबसे बाद में बढ़ेंगे वांपे ठीकिन आच्यालो